सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाएं ताकि आप अगली वीडियो घंटा न मिस कर पाए। तो भाई यार चलिए आज के इस वीडियो में हम सीखते हैं कि व्हाट्सएप का स्टेटस का जो व्यू है कैसे एडिटिंग की मदद से बढ़ाएंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं ना यहाँ पर फिर से कि मैं एडिटिंग की मदद से बढ़ाने वाला हूं। जैसा कि ये नंबर जो शो हो रहा है देख रहे हैं, <laughs> ये नहीं भाई, ये जो नंबर शो हो रहा है, ये जो देख रहे हैं, ये नंबर जो शो हो रहा है ना, इसको मैं कैसे बढ़ाऊंगा। तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छह सौ, देखिए कितना मैं बढ़ाता हूं। अभी मुझे भी यहाँ पर यकीन नहीं है भाई मैं कितना बढ़ाऊंगा। तो चलिए ये नंबर को जो है कैसे बढ़ाया जाता है, तो चलिए एडिटिंग की मदद से ये हम सीखते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं ना, ये बता दूं नहीं ना, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप क्या करना चाहते हो।
मैं तो गांड मराना चाहता हूँ आप।
चल खैर छोड़िए, चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो भाई चलिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, व्हाट्सअप एप्लीकेशन को ओपन करना पड़ेगा। ओपन करने के बाद में स्टेटस वाले सेक्शन में आकर हमें अपना जो है स्टेटस यहाँ पर देख लेना पड़ेगा। स्टेटस जैसा कि यहाँ देख सकते हैं दस ही लोग देखे हैं भाई, यहाँ जैसा कि देख सकते हैं। तो फिर उसके बाद में यहाँ पर जैसा कि देखिए अब हमें इसको यहाँ से स्क्रॉल करना है ना, इतना लोग देखें तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इसको यहाँ से कुछ इस टाइप में करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए इतना ही लोग देखें ताकि हमारा यहाँ पर इतना ही करने के बाद में इसको यहाँ पर पकड़े रहना, फिर उसके बाद में हमें इसका स्क्रीनशॉट ले लेना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। स्क्रीनशॉट लेने के बाद में ना अब मैं आपको बता दूं क्या करना पड़ेगा। उससे पहले तो आपको यहाँ पर ये पिक्सल लैब एप्लीकेशन जो देख रहे हैं, ये पिक्सल लैब एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना पड़ेगा। और मैं आपको बता दूं यदि आपको पिक्सल लैब ढूंढने पर भी ना मिले ना तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो फिर उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर एल्बम्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद में हमें अपना जो है यहाँ पर हमने जो स्क्रीनशॉट लिया है उसको हमें यहाँ से ले लेना पड़ेगा। ये जैसे देख सकते हैं हमारा ये स्क्रीनशॉट है। फिर उसके बाद में अब हमें यहाँ शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करके अब हमें व्हाट्सअप नहीं, व्हाट्सअप में नहीं शेयर करना, हमें पिक्सल लैब एप्लीकेशन में जो है शेयर कर देना पड़ेगा। पिक्सल लैब एप्लीकेशन में शेयर करने के बाद में यहाँ पर टिक के ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। टिक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में हमें यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको ध्यान से देखना पड़ेगा वीडियो को ना, अब ध्यान से देखिएगा भाई। अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ ए का जो ऑप्शन देख रहे हैं हमें इस पर क्लिक करना पड़ेगा। फिर उसके बाद में यहाँ टेक्स्ट का ऑप्शन जो देख रहे हैं इस पर क्लिक करके अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर देखें यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर हम कितना व्यूज चाहते हैं वो हमें लिखना पड़ेगा। तो चलिए जैसा कि हम यहाँ पर चाहते हैं दो सौ, तीन सौ, चार सौ व्यूज, जितना भी आप चाहते हैं वो यहाँ पर लिख देंगे। तो चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं जैसा कि पाँच सौ सत्ताईस व्यू ना, चलिए पाँच सौ सत्ताईस नहीं पाँच सौ सोलह व्यू लिख देते हैं ना, पाँच सौ सोलह व्यू चाहते हैं ना। फिर उसके बाद में लिखने के बाद में यहाँ ओके के ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद में अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ जैसा कि देख सकते हैं यहाँ बी का जो ऑप्शन देख रहे हैं इस पर हमें क्लिक करके अब हमें यहाँ बी के ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। फिर टिक के ऑप्शन पर क्लिक कर देना पड़ेगा ना।
अब फिर उसके बाद में अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ जो जूम का ऑप्शन दिख रहा है ना ये वाला, इस पर हमें क्लिक करके अब हमें इसको यहाँ पर ये कुछ इस टाइप में जूम कर लेना पड़ेगा। तो चलिए ये जैसा कि देख सकते हैं हमने जूम कर लिया। जूम करने के बाद में फिर इस पर हम क्लिक कर देंगे, फिर इस पर क्लिक करने के बाद में इस पर हम क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद में यहाँ पर देखिए इस पर क्लिक करने के बाद में हम, हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको स्क्रॉल करेंगे। फिर यहाँ साइज का ऑप्शन जो देख रहे हैं हमें यहाँ पर आके हमें लगभग यहाँ पर अपने साइज के हिसाब से रख लेना पड़ेगा, ताकि हमारा जो है ऐसा ना लगे कि भाई हमने एडिट किया है। तो मैं आपको बता दूं मिनिमम आप बाईस साइज या इक्कीस साइज जो है रखिएगा, बाईस साइज रखिएगा। फिर उसके बाद में टिक के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद में अब आपको क्या करना पड़ेगा, यहां से देखिए स्क्रॉल करना है, यहाँ टी बैकग्राउंड का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर हमें क्लिक करना पड़ेगा। फिर उसके बाद में यहाँ पर इनेबल करना पड़ेगा। इनेबल करने के बाद में ना अब हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए यहाँ प्लस का जो ऑप्शन दिख रहा है इस प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। फिर उसके बाद में ये वाला जो ऑप्शन दिख रहे हैं इस पर हमें क्लिक कर देना पड़ेगा। इस पर क्लिक करने के बाद में अब हमें यहाँ जूम का जो ऑप्शन दिख रहा है इसको जूम कर लेना पड़ेगा। कुछ इस टाइप में जूम करने के बाद में अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर ये जो सर्कल वाला ऑप्शन देख रहे हैं इसको हमें लाकर यहाँ पर ये वाला जो देख रहे हैं इस पर हमें क्लिक करके अब हमें टिक के ऑप्शन पर क्लिक कर देना पड़ेगा। टिक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में ओके के ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद में ये जैसा कि देखिए हमारा हो गया। अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर थोड़ा हमें यहाँ पर जो है सही नहीं लग रहा है, इसे रियल नहीं लग रहा है, तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इस पर क्लिक करके पोजीशन के ऑप्शन पर क्लिक करके हमें सबसे पहले वन पर कर देना पड़ेगा। वन पर करने के बाद में यहाँ पर इसको पोजीशन में हमें सही से कर देना पड़ेगा। तो चलिए ये जैसा कि देख सकते हैं हमने यहाँ पर कर दिया है, पोजीशन के हिसाब से सही से हमने कर दिया है, ये कर रहे हैं। तो टिक के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब ये देखिए जैसा कि हमारा अब यहाँ पर से जूम करते हैं, जूम करने के बाद में यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं अब हमारा थोड़ा रियल जो है लग रहा है। अब देखिए अब हमें क्या करना पड़ेगा, एक एडिटिंग और हमें ऐसे ही करना पड़ेगा। यहाँ पर जो टेन व्यूज हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है, अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पर टेन व्यूज पर हमें जूम करना पड़ेगा। यहाँ पर चलिए जूम कर लेते हैं। सबसे पहले जूम करने के बाद में अब हमें यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना पड़ेगा। इस पर क्लिक करने के बाद में अब हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। फिर उसके बाद में शेप्स के ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। शेप्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में अब हमें ये वाला जो शेप्स है इस पर क्लिक करके टिक के ऑप्शन पर क्लिक कर देना पड़ेगा। फिर इसको हमें यहाँ से जूम कर देना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर हम यहाँ जूम कर देते हैं। जूम करने के बाद में अब हमें क्या करना पड़ेगा, स्टेप बाय स्टेप वीडियो को देखिएगा ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। और यदि बीच में ही वीडियो को छोड़ के चले जाएंगे ना तो आपको नहीं समझ में आएगा, तो पता है ना आप फिर क्या बोलेंगे, यही
मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का।
<laughs> तो यार छोड़िए। तो चलिए हम यहाँ पर फिर से अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर ये जैसा कि देख सकते हैं इस पर हमें क्लिक करना पड़ेगा। फिर यहाँ पर कलर का जो ऑप्शन देख रहे हैं इस कलर के ऑप्शन पर क्लिक करके हमें इनेबल कर देना पड़ेगा। फिर उसके बाद में यहाँ पर फिर से हमें प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। फिर से हमें यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में फिर से हमें जूम करना पड़ेगा। तो जूम करने के बाद में अब हमें क्या करना पड़ेगा, जहां पर ये जैसा कि देख सकते हैं हमारा यहाँ पर ये टी शर्ट का जो कलर है, अब हमें यहाँ टी शर्ट का कलर जो है यहाँ पर हमें लाना पड़ेगा। फिर उसके बाद में टिक के ऑप्शन पर क्लिक कर देना पड़ेगा। फिर ओके के ऑप्शन पर क्लिक करके अब हमें कुछ इस टाइप में कर देना पड़ेगा। तो ये जैसा कि देख सकते हैं हमारा बन गया। फिर उसके बाद में अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर फिर से हम यहाँ पर से जूम कर देंगे। तो ये जैसा कि देख सकते हैं। अब फिर उसके बाद में अब हम क्या करेंगे, यहाँ ए के ऑप्शन पर क्लिक करके फिर से टेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके अब हमें यहाँ पर जितना हमने यहाँ पर पाँच सौ सोलह लिखा था ना वही हमें यहाँ पर पाँच सौ सोलह यहाँ पर लिख देना पड़ेगा। तो चलिए पाँच सौ सोलह हम यहाँ पर लिख देते हैं। लिखने के बाद में ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद में यहाँ पर कुछ हम नहीं करेंगे, अब सीधे इसके हम साइज को थोड़ा सा इंक्रीज कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर हम इंक्रीज नहीं भाई डिक्रीज करेंगे, डिक्रीज कर देते हैं। फिर डिक्रीज करने के बाद में अब यहाँ पर देखिए डिक्रीज कर दिए हैं। फिर उसके बाद में हम क्या करते हैं, यहाँ पर भी इसको भी हम बाईस पर लगभग कर देंगे। तो चलिए बाईस पर करने के बाद में टिक के ऑप्शन पर क्लिक करके फिर से पोजीशन के ऑप्शन पर क्लिक करके इसको वन पर करके फिर यहाँ पर हम पोजीशन के हिसाब से यहाँ पर जो है सेट कर देंगे, ताकि हमारा जो है ये व्यू जो है हमें रियल में दिखाई दे। जिस जो भी कोई देखे भाई चौंक जाए कि भाई यार इसका स्टेटस जो है कितने लोग देखें, भाई पाँच सौ सोलह लोग देखें। ये हमें यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। फिर उसके बाद में टिक के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ पर देखिए अब फिर से हम यहाँ पर जूम करते हैं। जूम करने के बाद में ये जैसा कि देखिए फिर अभी हमारा क्या है ना, ये जो है बड़ा दिख रहा है, ये जैसा कि देख सकते हैं ये बड़ा दिख रहा है। फिर से हम क्या करेंगे, इसको हम थोड़ा सा साइज जो है इसका डिक्रीज कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर लगभग बीस पर या उन्नीस पर हम रख देते हैं। फिर टिक के ऑप्शन पर क्लिक करके फिर से हम यहाँ पर पोजीशन के ऑप्शन पर आकर हम इसको क्या करेंगे, यहाँ से हम पोजीशन के हिसाब से सेट कर देंगे। सेट करने के बाद में ये आप देखते हैं जूम करके, अब देखिए भाई अब हमारा जो है रियल दिख रहा है। अब ये देखिए जैसा रियल दिख रहा है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करके डिफॉल्ट को जो है अल्ट्रा कर देना पड़ेगा। अल्ट्रा करने के बाद में सेव टू गैलरी के ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना पड़ेगा। अब फिर से अब हमें क्या करना पड़ेगा, इसे लोगों को सेंड कर देना पड़ेगा या फिर से आप इसे व्हाट्सएप स्टेटस पे लगा दीजिएगा। तो ऐसे में सब लोग चौंक जाएंगे कि भाई यार इसका whatsapp status view जो है इतना ज्यादा है। तो भाई बस अब आप तो सीख गए होंगे। तो भाई बस आज के इस वीडियो में इतना ही। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा और नहीं पसंद आया तो डिसलाइक कर दीजिएगा। और कोई Question हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा। और चैनल पर पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा।